जय हिंद दोस्तों, Anil Sir ITI YouTube channel आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज से हम क्लास स्टार्ट करने वाले Employability skills 2nd year का, जो कि इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में रहेगा। इसके पहले हमने 5 मैराथन क्लासेस किए थे Employability skills 2nd year के लिए। ये ऐसा क्लास था जिससे बहुत सारे बच्चों के सीबीटी एग्जाम होने वाला थे, जिसको लेकर मुझे जल्दी बनाना पड़ा। अब आज से जो स्टार्ट हुआ 25 क्वेश्चन का सीरीज होने वाला है, जिससे 25 क्वेश्चन रहने वाला और इंग्लिश और हिंदी में दोनों में रहेगा। लेकिन अब याद रखिए, इंग्लिश ग्रामर होता है उसमें हम कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ इंग्लिश में ही देंगे, नहीं तो हिंदी व्याकरण हो जाएगा। लेकिन बाकी सभी क्वेश्चन आपको हिंदी में देने की कोशिश करेंगे, यहाँ तक कि इंग्लिश ग्रामर भी हम कोशिश करेंगे आपको हिंदी में ही क्वेश्चन दें, ठीक है। और ये आज से स्टार्ट करते हैं 24 दिसंबर से, और ये एग्जाम का पेपर है, सीबीटी एग्जाम में आपको 418 क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, उसी में सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। ये सेकेंड ईयर का है और ये सीबीटी एग्जाम का पेपर है, ठीक है। और सभी क्वेश्चन हम करने वाले हैं इंग्लिश और हिंदी में। और एक बात बता दें, अगर आप ये कंप्लीट कर लेते हैं तो ये सीबीटी एग्जाम में वही प्रश्न पूछे जाएंगे, 50 से आप 50 बनाकर लाइए, गारंटी है, ठीक है। अगर आपका एग्जाम में जल्दीबाजी है तो आप क्या कर सकते हैं, मैराथन क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आज के पहला क्लास देखते हैं। पहला क्लास जो है, पहला क्वेश्चन है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। The plumber dash the pipe yesterday. ये देखिए, ये जो क्वेश्चन है आपको देखिए यहाँ पे इसका ऑप्शन पहले देख लेते हैं, रिपेयर, रिपेयर्ड, वॉज रिपेयर और वॉज रिपेयर्ड, ठीक है। ये पास्ट टेंस में है, पास्ट टेंस में होने के कारण ये आपका दो चीज ऑप्शन है, एक वॉज रिपेयर्ड और ये ये रिपेयर्ड, वॉज रिपेयर और ये वॉज रिपेयर्ड, तीन ऑप्शन ये करेक्ट हो सकता है। लेकिन यहाँ पर बात आती है कि ये यस्टरडे है और यहाँ पे the plumber है, तो यहाँ पर आपका पास्ट इंडेफिनिट बनाते हैं तो ये सही होगा। और अगर आप करते हैं पैसिव वॉइस में, वॉइस में अगर बनाते हैं तो यहाँ पर करेक्ट होगा वॉज रिपेयर्ड। nimi के अनुसार करेक्ट आंसर ये है और यही करेक्ट आंसर मारिए अगर आपके एग्जाम में पूछा जाता है तो। ये पास्ट इंडेफिनिट में, यानी कि अगर आप टेंस के हिसाब से देखें तो ये करेक्ट आंसर होगा पास्ट इंडेफिनिट में, the plumber repaired the pipe yesterday. लेकिन अगर वॉइस की तरफ से देखें तो पास्ट टेंस में अगर देखते हैं तो वॉज रिपेयर होगा। और आप, आप पूछिएगा तो एग्जाम में कौन सा आंसर मारेंगे, तो आपका एग्जाम में जो सही आंसर आता है वॉज रिपेयर करना है, ठीक है, क्योंकि nimi के अनुसार ये सही आंसर है और nimi जो ऑप्शन भी देगी और उसमें सही आंसर भी देगी वो भी आपका सही आंसर होगा वॉज रिपेयर। तो आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे तो वॉज रिपेयर होगा। और ये जो क्वेश्चन है ये वॉइस के अनुसार है, तो the plumber was repair the pipe yesterday. By him नहीं लगाया गया, बहुत ऐसे अपवाद क्वेश्चन होते हैं कि बाय नहीं लगाया जाता है, पलम पाइप किसके द्वारा ठीक किया जाए, हिम या हर के द्वारा, तो यहाँ पर बाय हिम या हर अपने छिपा भी रहता है, ठीक है। ये आपका पैसिव में है तो ये करेक्ट आंसर है पैसिव में, ठीक है। क्या कि बहुत सारे बच्चे पिछले क्लास में भी कमेंट कर रहे थे कि यहाँ पर रिपेयर्ड होगा, लेकिन यहाँ पे पैसिव वॉइस में दिया गया है तो इसकी वजह से ये वॉज रिपेयर्ड हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं इस सवाल आपको कंफ्यूजन दूर हुआ होगा, बाकी आगे से ऐसा कोई सवाल नहीं आने वाला है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। और Kumar dash a good carpenter, Kumar कैसा कारपेंटर है, Are, can, be और यूज। यहाँ पे क्या लगा, कुमार एक क्या है, एक लड़का है, जिसके वजह से नाम के साथ हम इज लगाते हैं, तो हमारा आंसर क्या, करेक्ट आंसर ई हो जाए, इज हो जाएगा। लेकिन अगर यहाँ पे कोई दो नाम होते तो आर लग जाता, ठीक है। तो Kumar is a good carpenter, correct answer है Kumar is a good carpenter. Next है तीसरा नंबर क्वेश्चन, रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। यहाँ पर भी come tomorrow and fix the door, यहाँ पे, यहाँ पे ये सेंटेंस किस प्रकार का है, this sentence is interrogative, imperative, exclamatory या नन। ये किस प्रकार का सेंटेंस है, तो हमारा ये आंसर जो है इंपरेटिव सेंटेंस है। ये किस तरह का सेंटेंस है, ये हमारा इंपरेटिव सेंटेंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 4 है, how fix the CTS training has been. यह किस प्रकार का वाक्य है, एक्सक्लेमेशन मार्क लगा हुआ है। प्रश्न ये है कि यह किस प्रकार का वाक्य है, how effective the CTS training has been, ये बताना है कि किस प्रकार का वाक्य है। तो ये एक्सक्लेमेशन मार्क लगा हुआ है, जिसकी वजह से इसका ये जो आंसर हो जाएगा एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। इसका जो सही आंसर है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 5, रिक्त स्थान की पूर्ति करना। यहाँ पर भी while addressing your boss you should be, अपने बॉस की तरफ एड्रेसिंग करते हुए, ध्यान देते हुए आपको क्या चाहिए, यू शुड बी, आपको होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, इम्पोलाइट, फॉर्मल, इनफॉर्मल, फॉर्मल या नन। तो आपको होना चाहिए formal. While addressing your boss you should be formal. Okay, fill in the blanks है, तो यहाँ पे आपको जब भी आपको बॉस की तरफ इशारा करना हो तो आप फॉर्मल ही करिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 6 नंबर है, रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। यहाँ पर भी the customer requested the lady executive to display the different mobile phone model. The customer asked the dash to mention the cost of the mobile too. ठीक है, इसका फिल इन द ब्लैंक्स बताना है, इसका ऑप्शन देख सकते हैं, हिम, हिज, हर, इट। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका हर। ऐसा क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पर एग्जीक्यूटिव जो है लेडी है, क्या है, एक लेडी है, तो लेडी की वजह से हम यहाँ पर लगाते हैं हर। अगर कोई मैन होते हैं एग्जीक्यूटिव में तो वहां पर होता है हिज या हिम होता है, लेकिन यहाँ पर लेडी होने की वजह से यहाँ पे कस्टमर क्या होता है, the customer ask asked her to mention the cost of the mobile too. मतलब एक व्यक्ति गया है दुकान पर और वहां पे जो एग्जीक्यूटिव है जो सामान बेच रही है वो जो है लेडी है, और जो कस्टमर है, जो ग्राहक है, लेडी से कह रहा है कि इसका मोबाइल का प्राइस भी बताइए, इसकी कीमत क्या है। तो यहाँ पर क्या है, लेडी है, जिसकी वजह से हमको क्या करना पड़ा, यहाँ पे हर लगाना पड़ रहा है। यहाँ पर भी रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। The the ITI principal called Manoj, ITI के प्रिंसिपल है जिन मनोज को बुलाते हैं। द प्रिंसिपल आस्क्ड डैश, मनोज से कुछ पूछते हैं, to show dash hall ticket, वो अपना हॉल टिकट देखा है for the CTS examination. Him होगा या him his, option B him her, her his, her him. यहाँ पर कहीं पर भी लड़की का जिक्र नहीं होने के कारण यहाँ पर, यहाँ पर हर जो है ये क-, गलत आ-, आंसर हो जाएगा, जिसकी वजह से हमारा यहाँ पर आपको बनाना पड़ेगा हिम या हिज। तो यहाँ पर हो जाएगा the principal asked him to show his hall ticket. Manoj एक लड़का होने वजह से हिम और हिज लगेगा, यहाँ पर कहीं लड़का, लड़की का नाम नहीं होने के कारण यहाँ पर हर आपका नहीं लगने वाला है। क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ चलते हैं। यहाँ पर आपका जो 8 है, hi how are you what's up, यह किस प्रकार का उदाहरण है? ये किस प्रकार का उदाहरण है देखना है। Formal communication, informal communication, polite communication, non communication. ये जो कम्युनिकेशन है इनफॉर्मल कम्युनिकेशन है। किस प्रकार का कम्युनिकेशन है? इनफॉर्मल कम्युनिकेशन। और ये यही बात, ये, ये तो इनफॉर्मल है, लेकिन अब ये ऐसा बात हम अपने दोस्त से, मित्र से कर सकते हैं। लेकिन अगर बॉस से करना हो, ITI इंस्ट्रक्टर हो या किसी बैंक में जाते हैं वहां पर अगर कम्युनिकेशन करना हो तो हम फॉर्मली कम्युनिकेशन करते हैं, लेकिन दोस्त मित्र से बात करते हैं तो इनफॉर्मल कम्युनिकेशन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखें, 9 number, how do you come to work, what is your qualification. यह किस प्रकार का वाक्य है, ये पूछा गया है। How do you come to work, what is your qualification, यह किस प्रकार का प्रश्न है, ये किस प्रकार का वाक्य है? तो ये formal communication, informal communication, polite communication या इनफॉर्मल कम्युनिकेशन। ये जो आपका है फॉर्मल कम्युनिकेशन, किस प्रकार का कम्युनिकेशन है? Formal communication. Question number 10 की तरफ देखें, रिक्त स्थान की पूर्ति करना यहाँ पर भी, if you meet your superior in the grocery store you will dash. अगर आप किसी ग्रोसरी, ग्रोसरी शॉप पे जाते हैं और वहां पे आपको सुपीरियर सुपरवाइजर मिल जाते हैं तो, तो आप क्या कीजिएगा? Turn your face and go away, run to him her and hug him her, C है greet him and him her formally, greet him her informally. What do you, आप क्या करें वहां पर? जब आपके कोई सुपरवाइजर हैं आपके किसी ग्रोसरी शॉप पे मिल जाते हैं तो वहां पर आप क्या कीजिएगा, ग्रेट हिम हर फॉर्मली। अगर वो आदमी होता है तो हिम हो जाएगा और कोई लेडी होंगे तो वहाँ पे हर हो जाएगा, लेकिन हम फॉर्मली ही बिहेव करेंगे, फॉर्मली उनसे मिल लेंगे, ठीक है, भागेंगे नहीं। Question number 11, when you, you borrow a screwdriver from a trainee you should say. अगर आप किसी अपने दोस्त से या किसी अपने क्लासमेट से एक स्क्रू ड्राइवर लेते हैं तो आपको क्या चाहिए, आपको कैसे कहेंगे कि आप हमको आपको स्क्रू ड्राइवर चाहिए? Give me your screwdriver, अपना स्क्रू ड्राइवर दीजिए। Can you give me your screwdriver, क्या आप अपना स्क्रू ड्राइवर दे सकते हैं? What a nice screwdriver you have, वाह कितना सुंदर आपका, मतलब कितना अच्छा स्क्रू ड्राइवर है। Spare me your screwdriver. यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा can you give me your screwdriver, क्या आप अपना स्क्रू ड्राइवर दे, दे, दे सकते हैं, यह हमारा आपका आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले, हमारा 12 नंबर क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन ये है, रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। यहाँ पर भी The company ask the carpenter, company carpenter से पूछती है to, to design a box with a given dimension. एक डायमेंशन दे, दे दिया जाए, लेंथ वगैरह दे दिया गया है और उसी डायमेंशन में वो एक बॉक्स को डिजाइन करना है। When it was approved, जब ये अप्रूव कर दिया जाता है, he made many more dash of the company. यहाँ पे बॉक्स का प्लूरल पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे देखिए बॉक्स का प्लूरल बॉक्स तो होगा नहीं, कैबिनेट्स तो होगा नहीं, बॉक्स का प्लूरल होता है बॉक्सेस, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बॉक्सेस। थर्टीन नंबर क्वेश्चन देख ले, मैग्ने, magnificent, large, thin, lengthy, square, bright, sharp, hard, ये किसके उदाहरण है? ये सब जो दिख रहे हैं large, thin, lengthy, square, bright, ये सब किसके उदाहरण है? डिस्क्राइबिंग वर्ड है, एक्शन वर्ड है, प्रोनाउन है या नेमिंग वर्ड है। ये सभी आपके डिस्क्राइबिंग वर्ड है। किसी डिस्क्राइबिंग वर्ड यानी कि एडजेक्टिव कह सकते हैं हम। एडजेक्टिव किसी की विशेषता बतलाता है और डिस्क्राइबिंग वर्ड किसी भी, किसी भी नेमिंग वर्ड का क्या करता है, ये डिस्क्राइब करता है। जैसे कि मान लीजिए कोई लार्ज वस्तु है, उसको बताता है कि ये जो वस्तु है लार्ज है, ये जो वस्तु है थिन है, ये, ये जो ये इसका शेप है, ये वस्तु का शेप है स्क्वायर, ये जो वस्तु है ये ब्राइट है, ये शार्प चाकू है, ये हार्ड पत्थर है। इस तरह से हम इसका यूज करते हैं डिस्क्राइबिंग वर्ड का। डिस्क्राइबिंग वर्ड हमेशा नाउन या प्रोनाउन को डिस्क्राइब करता है, यानी जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताता है उसे क्या कहते हैं, विशेषण कहते हैं। इस तरह से डिस्क्राइबिंग वर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं fourteen number, table, wire, socket, cable, hammer, nail, pipe, motor, refrigerator, ये किस प्रकार का उदाहरण है? इसका उदाहरण बताएं किस प्रकार का है, ये क्या एक्शन वर्ड है, प्रोनाउन है, डिस्क्राइबिंग वर्ड्स है या नेमिंग वर्ड्स है? टेबल, ये वायर, ये एक तरह का नेमिंग वर्ड है। क्या है? ये सभी नेमिंग वर्ड है, ठीक है। और यही टेबल आपका लंबा होता तो हम लंबा जो वर्ड है, लॉन्ग है, वो जो लॉन्ग हो जाएगा आपका डिस्क्राइबिंग वर्ड। इस तरह से आपको यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देते हैं fifteen, fix, measure, pull, lift, grind, mix, operate, यह किस प्रकार का उदाहरण है? इसको बताना है किस प्रकार का उदाहरण, प्रोनाउन है, एक्शन वर्ड है, डिस्क्राइबिंग वर्ड्स है या नेमिंग वर्ड्स है। तो देखिए fix, measure, pull, lift, grind जो है ये सभी एक्शन वर्ड है। एक्शन वर्ड मतलब इसमें क्रिया किया जा रहा है, यानी कि हम बोल सकते हैं वर्ब। ये सभी वर्ब ही है। क्या है? ये सभी वर्ब है, ये नहीं प्रोनाउन है। प्रोनाउन क्या हो जाएंगे तो आई, वी, यू, ये सब प्रोनाउन है। डिस्क्राइबिंग वर्ड हमने देख लिया जो विशेषता बतलाते हैं। नेमिंग वर्ड यानी कि नाम हो जाएगा, कोई भी नाम नेमिंग वर्ड कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले सिक्सटीन की तरफ। तो क्वेश्चन ये है कि comma, full stops, question marks are example of, ये अल्प विराम, पूर्ण विराम, प्रश्न, प्रश्न सूचक चिन्ह, ये किसके उदाहरण है? ये सभी उदाहरण है आपके आ, किसके? डिजाइन है, पंक्चुएशन मार्क है, फॉर्मल कम्युनिकेशन या कोई नहीं। ये किस तरह के हैं? विराम चिन्ह है या औपचारिक संचार है, कैसा है? ये जो है आपके पंक्चुएशन मार्क यानी कि विराम चिन्ह है। क्या है? विराम चिन्ह। ये बारह से चौदह आपको विराम चिन्ह होते हैं, ये सभी आपको याद कर लेना होगा। ऐसे आपको इनमें यही क्वेश्चन आएगा, इसके ऊपर नीचे आपको सिर्फ ऑप्शन रहेगा तो आपको याद हो जाएगा। ये जो है पंक्चुएशन मार्क है, विराम चिन्ह।
क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ चले। You are requested to complete the given assignment by Monday, this is an example of. आपसे अनुरोध किया जाता है कि दिए गए कार्य को सोमवार तक कर लें। यह किस प्रकार का उदाहरण है? ये जो उदाहरण है किस है? इम्पोलाइट कम्युनिकेशन है, फॉर्मल कम्युनिकेशन है, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन या ओरल कम्युनिकेशन। ये जो आपका कम्युनिकेशन है फॉर्मल कम्युनिकेशन है। किस तरह का कम्युनिकेशन है? Formal communication. नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 18 नंबर की तरफ चले। Gesture, facial expression, eye contact are example of. हाव भाव, चेहरे का भाव, आंख से संपर्क, ये कैसे किसके उदाहरण है ये आपको बताना है। तो ये फॉर्मल कम्युनिकेशन है या नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है, एक्टिंग कम्युनिकेशन है या कम्युनिकेशन स्किल है, मौखिक संचार है या अनकहा संचार है या अभिनय कौशल है या संचार कौशल है। ये किस तरह का कौशल है इसके बारे में बताना है। तो ये हमारा कैसे संचार है? ये नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है, बिना कहे हुए संचार हो रहा है या नहीं, ठीक है। तो ये जो है आपका नॉन वर्बल है। Gesture, facial expression, eye contact, ये सभी एग्जाम्पल है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले 19, I have received complaint about work place safety, please check them immediately and share the detail with me, this is an example of. मुझे कार्यस्थल की सुरक्षा के बारे में शिकायतें मिली है, कृपया उन्हें तुरंत जांचें और विवरण मेरे साथ साझा करें। यह किस प्रकार का उदाहरण है? क्या कैजुअल कम्युनिकेशन है, फॉर्मल वर्क प्लेस कम्युनिकेशन है या इनफॉर्मल कम्युनिकेशन है या इनफॉर्मल वर्क प्लेस कम्युनिकेशन है? ये आपका जो है फॉर्मल वर्क प्लेस कम्युनिकेशन है। कैसा है? फॉर्मल वर्क, वर्क प्लेस कम्युनिकेशन, यानी कि औपचारिक कार्यस्थल संचार है। यहाँ पे जो बात हुई है वर्क प्लेस सेफ्टी के बारे में हुई है, जिसकी वजह से फॉर्मल कम्युनिकेशन ना होकर फॉर्मल वर्क प्लेस कम्युनिकेशन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले 20 number, greeting help you to. अभिवादन आपको किसमें मदद करता है, प्रश्न पूछा गया है। तो ये आपको कैसे मदद करेगा? तो इसका ऑप्शन बहुत बड़ा बड़ा होने की वजह से आपको दिक्कत होगी थोड़ी, तो इस पर हम इसका आंसर आपको डायरेक्ट बता देते हैं। इसका जो आंसर है, establish a connection with someone you meet in formal and informal situation. किसी ऐसे व्यक्ति के साथ संबंध स्थापित करें जिससे आप औपचारिक और अनौपचारिक स्थिति में मिलते हैं। अभिवादन का मतलब होता है किसी ऐसे व्यक्ति के साथ संबंध स्थापित करें जिससे आप औपचारिक और अनौपचारिक स्थिति में मिलते हैं, यानी कि ग्रीटिंग मतलब मिलाप करना, हाथ जोड़कर नमस्कार करना, अभिवादन करना, ये सब आप किसी भी व्यक्ति से जो औपचारिक हो, फॉर्मल हो या इनफॉर्मल व्यक्ति हो, उनसे आप कर सकते हैं ग्रीटिंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलो 21, When you meet the instructor inside or outside the ITI, it is dash. जब आप ITI के अंदर या बाहर प्रशिक्षक से मिलते हैं तो यह क्या होता है? तो आप क्या करें, जब भी आप अपने ITI के इंस्ट्रक्टर से ITI के बाहर या ITI अंदर मिलेंगे वो कैसे बिहेव करेंगे? ऑलवेज फॉर्मल यानी कि हमेशा औपचारिक, ऑलवेज इनफॉर्मल यानी कि हमेशा अनौपचारिक, formal inside and ITI, in formal inside the ITI, ITI के अंदर औपचारिक और ITI के बाहर अनौपचारिक, ठीक है। इनफॉर्मल मतलब यहाँ पे अनौपचारिक होगा, ये अनौपचारिक हो जाएगा।
तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, तो जब भी हम अपने किसी भी इंस्ट्रक्टर से मिले तो हमारा जो बिहेव होगा हमेशा औपचारिक होगा, यानी कि फॉर्मली ही रहेगा, ठीक है। यह ध्यान रखना है, कभी भी ITI के इंस्ट्रक्टर मिलेंगे तो उनसे बिहेव करना है फॉर्मल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले हमारा 22, in the context of an interview, किसी भी इंटरव्यू में greeting is not to be used, साक्षात्कार के संदर्भ में डैश अभिवादन का प्रयोग करना है। किस तरह के अभिवादन का प्रयोग करना है, फॉर्मल, इनफॉर्मल, फ्रेंडली या कॉर्डियल, हार्दिक, मतलब फॉर्मल औपचारिक, अनौपचारिक, अनुकूल या हार्दिक। तो यहाँ पे जो हम यूज करेंगे अभिवादन का, का प्रयोग करेंगे वो फॉर्मल ही होगा। साक्षात्कार साक्षात्कार के संबंध में अभिवादन जो होगा फॉर्मल का ही प्रयोग करेंगे, यानी कि औपचारिक ही हम प्रयोग में लाएंगे। क्वेश्चन नंबर 23 जो है, when you make an inquiry at a bank it is dash situation. जब आप किसी बैंक में पूछताछ करते हैं तो यह यह कैसी स्थिति होती है? यह स्थिति फॉर्मल होती है यानी कि अनौपचारिक, या फॉर्मल होगी औपचारिक, फ्रेंडली होगी मैत्रीपूर्ण, या कैजुअल एक आकस्मिक। यहाँ पे जो हम बैंक में जो स्थिति होगी वो हमारी होगी एक फॉर्मल यानी कि औपचारिक ही हम सिचुएशन को हैंडल करेंगे। तो जब हम किसी बैंक में पूछताछ करते हैं तो यह स्थिति फॉर्मली स्थिति होती है। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, during the COVID-19 pandemic it is better to dash than handshake and say namaste than dash. महामारी के दौरान हाथ मिलाने की तुलना में और डैश से नमस्ते कहना बेहतर है। देखिए कभी मैं इसमें ऑप्शन आपको दे देते हैं, ती, तीन ऑप्शन है, दो ऑप्शन है, हग, वे, वेव हैंड, गले लगाओ या हाथ मिलाओ, वेव हैंड, हग, हाथ मिलाओ, गले लगाओ, होल्ड हैंड एंड हग, हाथ पकड़ो या गले लगाओ, नन। इसका जो ऑप्शन देख लेते हैं, इसका सही आंसर है हाथ मिलाओ गले लगाओ। देखिए हाथ मिलाने की तुलना में यहाँ पर आपका जो सही आंसर है, यहाँ पे आपका जो आंसर है हाथ मिलाने की तुलना में हाथ हिलाना और गले लगाने से बेहतर है, गले लगाने से बेहतर है नमस्ते कहना। तो हमारा जो आंसर होगा महामारी के दौरान हाथ मिलाने की तुलना में हाथ हिलाना जो बेहतर है और नमस्ते कहना बेहतर है गले लगाने से। यानी कि आंसर जो होगा during the COVID nineteen pandemic it is better to wave hand than shake hand and say namaste than hug. This is correct answer is B. Next question की तरफ हम चलें। लास्ट क्वेश्चन है आज के सेट का, a good dash help to create a good first impression. एक अच्छा डैश, एक अच्छा पहल अभाव बना, प्रभाव बनाने में मदद करता है। देखिए family, friend, self introduction, all of the above. एक गुड, इसमें क्या आपकी मदद करे तो एक सेल्फ इंट्रोडक्शन जो है, आत्म परिचय का यहाँ पर आत्म परिचय पहला प्रभाव बनाने में मदद करता है, ठीक है। Self introduction, a good self introduction helps to create a good first impression. तो एक अच्छा सेल्फ इंट्रोडक्शन, एक अच्छा आत्म परिचय पहला प्रभाव बनाने में मदद करता है, ठीक है। उम्मीद करते हैं आज के क्लास के जितने भी क्वेश्चंस थे आपको समझ में आए होंगे पिछली बार के मुकाबले, क्योंकि पिछली बार तो आपको मैराथन क्लास चलने वाले से एक सीरीज में सौ सौ क्वेश्चन होते थे, आज के सीरीज में पच्चीस क्वेश्चन है। आगे देखते हैं, आगे और भी इस तरह से सीरीज आने वाले हैं, तो सभी सीरीज को देखना मत भूलिएगा। और चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और मिलते ही साथ अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ। लेकिन अगर आपने अभी तक सीबीटी एग्जाम का पेपर नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाके या आप चैनल पर विजिट करके आप देख लीजिए, ये सभी एग्जाम में पेपर में पूछे गए हैं, वो सभी प्रश्न आपको दिए गए हैं। और आने वाले दिनों में सीबीटी एग्जाम में जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो सभी आपको दिए, दिए जाने वाले हैं। तो मिलते हैं साथ अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।